So hello guys, welcome to my channel. So आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक generic medicine, एक पेटेंट मेडिसिन, और हम इसके बारे में बात करने वाले हैं किस काम यूज़ आने वाली है, किस काम यूज़ नहीं आएगी। Azithromycin वो एक सोल्ट है। अब ये किस किस ब्रांड का हो सकता है और कैसा हो सकता है, आज हम उसके बारे में बात करने वाले हैं। जैसे कि पहले तो बात करते हैं azax पाँच सौ की। इसमें azithromycin रहता है ड्रग, जो कि पाँच सौ एम जी रहता है। और ये azee पाँच सौ, ये भी azithromycin है। ये रैनबैक्सी की है, ये सिप्ला कंपनी की है। तो आज हम इसी बारे में बात करने वाले हैं कि ये क्या काम में यूज़ आती है, क्या इसके doses, क्या इसके साइड इफेक्ट है, और कौन सी generic medicine है और कौन सी पेटेंट है। सो जेनरिक और पेटेंट में क्या वो रहता है, branded medicine और generic medicine में क्या वो रहता है, कुछ भी। अब मैं आपको बताऊं, जैसे कि ये azithromycin है और ये भी azithromycin है, सेम सोल्ट है, सेम काम करेगी, ये सेम दवाई है, सब कुछ सेम है। इसका एम आर पी भी आपको लगभग उतनी है, वन थर्टी वन की ये है आपकी, और ये आपकी है सेवेंटी रुपीज़ की। इसमें थ्री थ्री tablets है, इसमें फाइव tablets है। अब branded medicine का एम आर पी है वन थर्टी वन रुपीज़, इसका सेवेंटी रुपीज़ है। इसमें थ्री टैबलेट है, इसमें फाइव टैबलेट है। अब मैं आपको यही बताना चाहता हूँ, जैसे कि branded medicine है, इसमें एम आर पी इसलिए ज़्यादा है इसका, ये एक branded medicine है क्योंकि इसमें ब्रांड में इतना पैसा खर्च हुआ है, बाहर ब्रांड करते हैं, जो कि ये generic medicine इतना बाहर ब्रांड नहीं करते हैं। branded medicine वाले, पेटेंट जो मेडिसिन वाले हैं, ये बाहर एडवर्टाइजमेंट करते हैं, इसलिए इनका कॉस्ट ज़्यादा होती है। और जेनरिक वाले कोई इतना वो ब्रांडेड वो नहीं करते हैं, ना बाहर ही आपका इतना प्रचार करते हैं, एडवर्टाइजमेंट करते हैं, तो इसलिए इसके रेट बिल्कुल भी बहुत ही कम होते हैं। एंड branded medicine की एक्यूरेसी बिल्कुल हंड्रेड परसेंट रहती है, इसमें सेवेंटी फाइव एट्टी परसेंट इतनी एक्यूरेसी रहती है, जो कि एक branded medicine बहुत टेस्ट करके बनाई जाती है बिल्कुल। और generic medicine को ज़्यादा वो नहीं दिया जाता है, तो इसलिए branded medicine ही पेटेंट आपकी इसलिए महंगी पड़ती है। वैसे सेम चीज़ है, दवाई भी सेम है, काम भी सेम ही करती हैं। जैसे कि azithromycin मैं बता देता हूँ आपको, गले की इन्फेक्शन के लिए, खांसी के लिए, इन सब चीज़ों में यूज़ करा जाता है। टॉन्सिल में गले का कोई भी इन्फेक्शन हो उसे बिल्कुल ही ख़त्म कर देता है। ये एक एंटीबायोटिक medicines है azax पाँच सौ और azee पाँच सौ। अब इसके बात करते हैं हम doses की। अगर आपको डोज लेना होता है, वैसे दिन में एक बार ही रहता है, और अगर आपको ज़्यादा ही प्रॉब्लम हो रही है, ज़्यादा गले में दर्द है, इचिंग है, तो आप इसे सुबह शाम ले सकते हैं। ये एक ही बार का कोर्स होता है। वैसे तो फाइव tablets इसमें आती है, ये थ्री tablets आती हैं, तो आप इसे सुबह शाम या दिन में एक बार ले सकते हैं अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम है, गले में दर्द भी है आपको खांसी से और ज़्यादा खांसी आ रही है तो।
और इसमें साइड इफ़ेक्ट इसका कुछ नहीं है। अगर साइड इफ़ेक्ट अगर आप इसे ज़्यादा लेते हैं कि रोज़ रोज़ लेते हैं, रोज़ लेने से हो जाता है, या आपको इसके साथ कोई और ऐसी कोई गलत मेडिसिन ले लेते हैं तो उसके साथ हो जाता है, आपका गले में इन्फेक्शन और बढ़ सकता है अगर आप ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं इसे। अब बात करते हैं generic medicine के प्राइजेज़ और branded medicine के प्राइजेज़। अब प्राइजेज़ में ये रहता है, generic medicine अगर इस पर सेवेंटी रुपीज़ है तो आपको ये आपको थर्टी रुपीज़ या ट्वेंटी फाइव रुपीज़ की ही आती है। ज़्यादा ज़्यादा इसे सेल भी करेंगे तो आप फोर्टी रुपीज़ की कर सकते हैं या ले सकते हैं आप। ये आपकी वन थर्टी वन के तो वन ट्वेंटी में आपको मिल जाएगी ये। तो इसका थोड़ा कॉस्ट ज़्यादा रहता है, इसमें परसेंटेज थोड़ा कम ज़्यादा रहता है, इसमें परसेंटेज थोड़ा कम रहता है। तो branded medicine में परसेंटेज बहुत कम रहता है और जेनरिक में बहुत ही ज़्यादा डिस्काउंट मिल सकता है, सेवेंटी परसेंट तक मिल सकता है, इसमें ट्वेंटी परसेंट तक मिल सकता है। तो यही मैं बताना चाहता हूँ, generic medicine में आपको फ़ायदा भी है और पेटेंट में आपका वो भी है थोड़ा। अगर किसी को ज़्यादा पैसे खर्च नहीं करने तो आप generic medicine ले सकते हैं, इसका आपको सही रेट मिल जाता है। काम दोनों के सेम है। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.